नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel simple way study पर स्वागत है। दोस्तों, एक नए वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में हम 12 फरवरी 2024 के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs को देखेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर के इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला द्वारा किस स्थान पर high altitude pseudo satellite vehicles परीक्षण किया गया है? तो इसका परीक्षण किया गया है बेंगलुरु में। बेंगलुरु में राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला द्वारा सौर ऊर्जा से संचालित छद्म उपग्रह पहला परीक्षण सफलतापूर्वक किया गया है। High altitude pseudo satellite vehicles एक नए युग का मानव रहित हवाई वाहन है। एच ए पी एस जिसे शॉर्ट में कहा जा रहा है, अत्याधुनिक मानव रहित हवाई वाहन है। यह भारत की सीमावर्ती क्षेत्रों में निगरानी और इसकी क्षमताओं को काफ़ी हद तक बढ़ा सकता है। यह ज़मीन से 18 से 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक उड़ सकता है। यह वर्षों तक हवा में रह सकता है। इसे अंतरिक्ष में जाने के लिए किसी भी रॉकेट की आवश्यकता नहीं होती है। इसके संचालन की लागत एक उपग्रह की तुलना में कई गुना कम होती है। यह 2027 तक आधिकारिक तौर पर तैनात हो सकता है। ठीक है, तो जो high altitude pseudo satellite vehicles है, वो जो सैटेलाइट या उपग्रह होते हैं उनकी जगह पर काफ़ी कम ऊंचाई पर स्थापित ये मानव रहित हवाई वाहन है, छोटा सा, ठीक है, जो जो 18 से 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ेगा और वहां से उपग्रह की अपेक्षा काफ़ी नीचे क्षेत्र से ये नेटवर्क सिग्नल को कनेक्ट करेगा। ठीक, राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला की बात करें तो उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी। बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है। ये हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड और डीआरडीओ और इसरो के साथ मिलकर के काम करता है। यह असैनिक विमानों के विकास के लिए उत्तरदायी है। अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट कहाँ आयोजित की जाएगी? तो इसका आयोजन किया जाएगा लखनऊ में। रेलवे सुरक्षा बल यानी आरपीएफ उत्तर प्रदेश के लखनऊ में सड़सठवीं अखिल भारतीय पुलिस ड्यूटी मीट की मेजबानी करेगा। यह 12 फरवरी से 16 फरवरी 2024 तक जगजीवन राम आरपीएफ अकादमी लखनऊ में चलेगा। ठीक है, 12 फरवरी को इसका उद्घाटन मुख्य अतिथि केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव करेंगे, जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 16 फरवरी को होने वाले समापन समारोह में मुख्य अतिथि होंगे। इस आयोजन का उद्देश्य पुलिस अधिकारियों के बीच उत्कृष्टता और सहयोग को बढ़ावा देना है। इसके बदले में यह आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करने के लिए अपराधों की वैज्ञानिक पहचान और जांच को बढ़ाता है। ठीक है, रेलवे सुरक्षा बल की स्थापना 2004 में हुई थी और इसके वर्तमान महानिदेशक हैं श्री मनोज यादव। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया है तो ये निमहंस नामक संस्थान को सम्मानित किया है। राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य तंत्रिका विज्ञान संस्थान, जिसे शॉर्ट में निमहंस कहा जा रहा है, ठीक है, को स्वास्थ्य संवर्धन के लिए डब्ल्यू एच ओ ने 2024 के नेल्सन मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा नेल्सन मंडेला पुरस्कार की शुरुआत 2019 में की गई थी, ठीक है। राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में स्थित रोगी देखभाल और शैक्षणिक खोज के लिए एक बहुविषयक संस्थान है, ठीक है। तो बेंगलुरु में स्थित इस संस्थान को नेशनल मंडेला पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। जनवरी 2024 में भारत में नामीबियाई चीतों की मौत का मुख्य कारण क्या बताया गया है? तो इसका मुख्य कारण बताया गया है सेप्टिसियम नामक जीवाणु को बताया गया है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने 8 फरवरी 2024 को राज्यसभा में बताया कि नामीबियाई चीता शौर्य की मौत सेप्टिसीमिया जीवाणु के कारण हुई थी। इसके साथ ही बीते कुछ समय में इस बीमारी के कारण मरने वाले चीतों की कुल संख्या चार हो गई है। मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में 16 जनवरी 2024 को नामीबिया से मंगाए गए चीता शौर्य की मृत्यु हो गई थी। दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया से कुल 20 वयस्क चीतों को मंगाया गया। इस 20 चीतों में से सात और भारत में पैदा हुए कुल 11 शावकों में से तीन की मौत हो चुकी है। तो भारत में उन्नीस सौ बावन में चीतों को विलुप्त घोषित कर दिया गया था, ठीक है। तो चीतों को भारत में पुनः स्थापित करने के लिए प्रोजेक्ट चीता शुरू किया गया और इसके तहत 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से आठ चीते मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में लाए गए थे, जिन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसमें छोड़ा था, ठीक है। इसके बाद बारह चीते और 18 फरवरी 2023 को दक्षिण अफ्रीका से लाए गए थे, ठीक है। तो ये वाले दक्षिण अफ्रीका से लाए गए थे और इससे पहले वाले नामीबिया से लाए गए थे और ये जिनको मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कूनो नेशनल पार्क में भेजा था, ठीक है। इसके बावजूद मध्य प्रदेश के गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य में अगले पाँच वर्ष में दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया या अन्य अफ्रीकी देशों से 12 से 14 चीते लाने का और प्रस्ताव है, ठीक है। तो अगले पाँच वर्षों में 12 से 14 चीते और लाए जाएंगे और ये कहाँ पर रखे जाएंगे? तो ये गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में रखे जाएंगे। आदि महोत्सव का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव, जिसे आदि महोत्सव 2024 कहा जा रहा है, का उद्घाटन किया है। यह महोत्सव 18 फरवरी तक चलेगा। जनजाति कार्य मंत्रालय के तत्वाधान में ट्राईफेड हर साल राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव आदि महोत्सव का आयोजन करता है। आदि महोत्सव राष्ट्रीय स्तर पर आदिवासी संस्कृति का प्रतिनिधित्व करने का एक प्रयास है।
इसरो का मौसम संबंधी उपग्रह इनसैट थ्री डी एस को किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो इसको जी एस एल वी से लॉन्च किया जाएगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो मौसम संबंधी उपग्रह इनसैट थ्री डी एस सत्रह फरवरी को लॉन्च करने जा रहा है। INSAT three D S mission का प्रक्षेपण श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से किया जाएगा। इस उपग्रह को जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि G S L V F चौदह से लॉन्च किया जाएगा। इसे पूरी तरह से पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा फंड दिया गया है। इसकी मदद से मौसम का बेहतर पूर्वानुमान मिलेगा और आपदा चेतावनी से भी निपटने में मदद मिलेगी। ब्रह्मपुत्र नदी में बाढ़ नियंत्रण के लिए भारत ने किसके साथ ऋण समझौता किया है? तो भारत ने ये एडीबी के साथ ऋण समझौता किया है। ये विकास बैंक यानी एडीबी और भारत सरकार ने असम में राज्य में स्थित ब्रह्मपुत्र नदी के 650 किलोमीटर लंबे मुख्य प्रवाह के साथ बाढ़ और नदी तट कटाव जोखिम प्रबंधन उपायों को मजबूत करने के लिए 200 मिलियन डॉलर के ऋण प्रदान करने के लिए सहमत हुए हैं। ठीक है, तो एडीबी जो है ब्रह्मपुत्र नदी के बाढ़ नियंत्रण करने के लिए 200 मिलियन डॉलर का ऋण प्रदान करेगा। एडीबी की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है एशियन डेवलपमेंट बैंक। यह यह एक क्षेत्रीय विकास बैंक है। 19 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को इसकी स्थापना हुई थी। मनीला में इसका सचिवालय है और मसातुंगसु असाकावा इसके अध्यक्ष हैं और कार्यकारी निदेशक इसके विकासशील हैं। वर्तमान में अड़सठ देश इसके सदस्य हैं। तो ऐसा नहीं है कि एशियाई विकास बैंक है, इसमें केवल एशिया से सदस्य हैं, इसके सदस्य बाहर से भी हैं। भारत एडीबी का संस्थापक सदस्य है और इस बैंक का चौथा बड़ा शेयर धारक है। अब हम अन्य महत्वपूर्ण खबर देख लेते हैं। तो पहली खबर है, केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने नई दिल्ली में ET now global business summit 2024 में 9 फरवरी 2024 को जानकारी दी कि 2024 तक भारत राष्ट्रीय राजमार्ग सड़क नेटवर्क के मामले में यूएसए के सड़क नेटवर्क के बराबर होगा। ठीक है, तो यूएसए के सड़क नेटवर्क के बराबर ही कर लेगा भारत 2024 में। 2014 में जो है इक्यानवे हज़ार दो सौ सतासी किलोमीटर के राष्ट्रीय राजमार्ग थे, जो बढ़कर के दिसंबर 2023 में लगभग एक लाख छियालीस हज़ार एक सौ पैंतालीस किलोमीटर हो गए थे। ठीक है, गूगल ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित समाधान प्रदान करने के लिए महाराष्ट्र सरकार के साथ समझौता किया है। ठीक है, सैफ महिला अंडर 19 चैंपियनशिप में भारत और बांग्लादेश को संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया है। सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग ने 1 अप्रैल 2006 को या उसके बाद नियुक्त राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना बहाल की है और ये पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य बन गया है। तो दोस्तों ये थे हमारे 12 फरवरी 2024 के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs और इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एवं अपने दोस्तों तक भी शेयर करिए। धन्यवाद।